नमस्कार प्रिय किसान साथियों, welcome to our YouTube channel Vantika Tech. आज हम आपके लिए फिर से एक मौसम के ऊपर अपडेट लेकर आए हैं, जिसमें हम आपको बताएंगे आने वाले पाँच दिनों के अंदर मौसम Uttar Pradesh, पंजाब, Haryana और Rajasthan के हिस्सों में कैसा रहेगा। साथ में हम आपको बताएंगे कि इस दौरान किसान साथी अपनी फसल के अंदर क्या कार्य कर सकते हैं और इस mosam ka फसलों पर क्या प्रभाव हो सकता है। सबसे पहले हम आपको ये बता दें, आने वाले तीन दिनों में मौसम Uttar Pradesh में औरैया, औरई, इटावा, आगरा, अलीगढ़, बुलंदशहर, मेरठ, मुजफ्फरनगर, सहारनपुर, शामली में मौसम आने वाले तीन दिनों तक शुष्क रहेगा। वहीं उसके बाद आने वाले दो दिनों में mosam purvanuman के अनुसार जो कि पाँच और छः जुलाई को संपूर्ण Uttar Pradesh में मध्यम से तेज़ बारिश देखी जा सकती है। वहीं पाँच और छः को एटा, डुमरी, कसगंज, सिकंदरा राव, इटावा, औरैया और कानपुर में तेज़ बारिश होने की भी संभावना जताई जा रही है। अब बात करते हैं Haryana में आने वाले पाँच दिनों में मौसम कैसा रहेगा। आने वाले तीन दिनों में संपूर्ण Haryana में मौसम शुष्क बना रहेगा। वहीं पाँच और छः तारीख को दिल्ली एनसीआर से जुड़े नज़दीकी एरिया जैसे गुरुग्राम, फरीदाबाद, सोनीपत और पलवल के साथ साथ में करनाल, कुरुक्षेत्र, अम्बाड़ा, पंचकूला, यमुनानगर, सिरसा, फतेहाबाद और हिसार के कुछ हिस्सों में हल्की बारिश पाँच और छः जुलाई को होने की संभावना है। बाकी स्थानों पर Haryana में मौसम शुष्क रहने का भी अनुमान जताया जा रहा है। अब बात करते हैं पंजाब में मौसम कैसा रहेगा। आने वाले तीन दिनों तक संपूर्ण पंजाब में भी मौसम शुष्क बना रहेगा। फिर दो दिनों में हल्की से मध्यम बारिश संपूर्ण पंजाब में होने की संभावना है। वहीं अमृतसर, गुरदासपुर, जालंधर में मध्यम से तेज़ बारिश की भी आशंका जताई जा रही है। अब बात करते हैं राजस्थान में मौसम कैसा रहेगा। आने वाले तीन दिनों में उदयपुर, भीलवाड़ा और कोटा में हल्की बारिश की संभावना है। बाकी स्थानों पर चार जुलाई तक मौसम शुष्क रहेगा। वहीं पाँच और छः जुलाई के mosam purvanuman के अनुसार बक्सर, भीनमाल, बाड़मेर, जैसलमेर, रामगढ़, बीकानेर, अलवर में मौसम शुष्क का अनुमान है। वहीं उदयपुर, भीलवाड़ा, कोटा और चित्तौड़गढ़ में मध्यम बारिश होने की संभावना पाँच और छः जुलाई को जताई जा रही है। बाकी स्थानों पर जैसे जोधपुर, अजमेर, जयपुर, चूरू, सीकर, श्रीगंगानगर, राजगढ़ में हल्की बारिश होने की भी संभावना है। अब बात करते हैं फसलों में किसान साथी इस मौसम में क्या कार्य करें और इसका फसलों पर क्या प्रभाव पड़ सकता है। सबसे पहले किसान साथी कपास की फसल के अंदर एक हल्की सिंचाई करें। साथ में किसान साथी डीएपी की बिजाई इस समय कर सकते हैं। वहीं सोयाबीन, ग्वार, बाजरा की बुआई करें। बिरानी एरिया में किसान साथी मौसम के अनुसार ज़मीन में पर्याप्त नमी होने पर फसल की बिजाई करें। भिंडी और बैंगन की फसल में मच्छर या फिर जिसे हम कहते हैं फक्का होने का भी अनुमान लगाया जा रहा है, तो किसान साथी इसका उचित नियंत्रण करें। धान की नर्सरी तैयार हो गई हो तो किसान साथी 25 दिन की नर्सरी की रोपाई करें और आने वाले चार दिनों के अनुसार मौसम धान फसल की रोपाई के लिए सर्वोत्तम बताया गया है, तो किसान साथी चार दिन के बाद धान फसल की रोपाई कर सकते हैं। अगर धान की फसल के अंदर पीलेपन की समस्या दिखाई दे रही है तो हमने इस पर भी एक वीडियो बनाया है, किसान साथी वो भी जाकर देख सकते हैं। वहीं मूंग की फसल अप्रैल में लगाई गई, अब पककर तैयार हो गई होगी, तो किसान साथी इसको बारिश से पूर्व निकाल लें। कृषि से जुड़ी जानकारियों के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और कमेंट करके अपना सुझाव और जानकारी हमसे शेयर करना ना भूलें। धन्यवाद।